नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ वेलफेयर की नई और फ्रेश वीडियो में। आज की चार बड़ी व ज़बरदस्त खबरें केंद्रीय कर्मचारियों, राज्य कर्मचारियों, सैन्य कर्मियों और पेंशन भोगियों के लिए सुप्रीम कोर्ट का ऐतिहासिक फैसला evening फटाफट में। जी हाँ दोस्तों, इससे पहले सभी सरकारी कर्मचारियों और पेंशन भोगियों की न्यूज़ से हमेशा अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ में जो घंटी का बटन है उसे भी दबा दें ताकि आपको मिलती रहे हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले। दोस्तों तो दोस्तों फटाफट से देख लेते हैं आज की चार बड़ी व जबरदस्त खबरें। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें। दोस्तों हमारी पहली और बड़ी खबर, पुरानी पेंशन बहाली के लिए देश भर में ट्रेन का भी हो सकता है चक्का जाम, रेलवे कर्मी भी बोले करेंगे महाहड़ताल। जी हां दोस्तों, ये लेटेस्ट न्यूज जारी की गई है जी न्यूज की तरफ से 6 फरवरी 2019 को। दोस्तों एनएफआईआर ने घोषणा की है कि अगर सरकार ने पुरानी पेंशन नीति लागू करने को लेकर जल्द कोई फैसला नहीं लिया तो लाखों रेलवे कर्मी भी हड़ताल करेंगे और देश भर में रेल चक्का जाम किया जाएगा। जी हां दोस्तों, सरकारी कर्मचारियों के बीच पुरानी पेंशन नीति की मांग तेज हो रही है। उत्तर प्रदेश में पुरानी पेंशन बहाली को लेकर राज्य कर्मचारी संगठन की महाहड़ताल अब रेलवे कर्मचारियों ने भी समर्थन किया है। रेल कर्मचारियों के बड़े संगठन national federation of Indian railwayman NFIR ने भी घोषणा कर दी है, अगर सरकार पुरानी पेंशन बहाली लागू नहीं करती है, इस पर जल्द कोई निर्णय नहीं लिया जाता है तो लाखों रेलवे कर्मी भूख हड़ताल करेंगे और देश भर में रेल का चक्का जाम किया जाएगा। वहीं दोस्तों हमारी अगली बड़ी खबर, राज्य कर्मचारी की पेंशन स्कीम में अब 10 फीसदी की जगह चौदह फीसदी अंशदान जमा करने की तैयारी में योगी सरकार। जी हां दोस्तों, ये लेटेस्ट न्यूज जारी की गई है नव भारत टाइम की ओर से 6 फरवरी 2019 को। पुरानी पेंशन स्कीम बहाली की मांग को लेकर उत्तर प्रदेश के कर्मचारी संगठनों की प्रस्तावित हड़ताल से पहले योगी सरकार ने राहत देने की तैयारी की है। अस्मा लगाने के बाद कर्मचारी भी पीछे हटने को तैयार नहीं है। बताया जा रहा है कि सरकार ने अब अंशदान बढ़ाने की तैयारी की है। वहीं दोस्तों आपको बता दें कि कर्मचारियों का कहना है कि हमें हूबहू पुरानी पेंशन ही चाहिए, एनपीएस में कोई भी संशोधन हमें नहीं चाहिए। वहीं दोस्तों हमारी अगली बड़ी खबर जनसत्ता की ओर से प्रकाशित की गई है 6 फरवरी 2019 को। सेना भत्ता रोकने पर सरकार का जवाब, जरूरत पड़ी तो और देंगे पैसा। जी हां दोस्तों, धन की कमी के कारण सेना द्वारा अस्थायी भत्तों पर रोक लगाने की खबरों के बीच रक्षा मंत्रालय ने मंगलवार को बताया कि धन की कमी स्थायी नहीं है और जरूरत पड़ने पर अतिरिक्त धन मुहैया कराया जाएगा। वहीं दोस्तों हमारी अंतिम और बड़ी खबर, अर्धसैनिक बलों ने जीती बड़ी कानूनी जंग। सुप्रीम कोर्ट ने अर्धसैनिक बलों को भारी राहत दी है। कोर्ट ने केंद्रीय अर्धसैनिक बलों के अधिकारियों की याचिका पर अंतिम निर्णय देते हुए फैसला सुनाया है कि केंद्रीय अर्धसैनिक बलों के अधिकारियों को ऑर्गेनाइज्ड ग्रुप ए सर्विसेज न मानकर नॉन फंक्शनल फाइनेंशियल अपग्रेडेशन से वंचित नहीं रखा जा सकता है। जी हां दोस्तों, केंद्र सरकार की विचार याचिका एसएलपी पर फैसला सुनाते हुए माननीय अदालत ने कहा है कि केंद्रीय अर्धसैनिक बलों को ऑर्गेनाइज्ड ग्रुप ए सर्विस से अलग नहीं माना जा सकता है। न्यायमूर्ति नरीमन और शाह की पीठ ने अपने फैसले में यह स्पष्ट कर दिया है कि सरकार को इन बलों के लिए ऑर्गेनाइज्ड ग्रुप ए सर्विसेज की तर्ज पर एनएफएफयू का लाभ देना होगा। फैसले में कोर्ट ने कहा है कि चौथे वेतन आयोग से बलों ऑर्गेनाइज्ड ग्रुप ए सर्विसेज ने मानना तर्कसंगत नहीं है। सर्वोच्च न्यायालय ने यह भी कहा है कि आईपीएस के अधिकारों विषयों में यह कहना है कि आरपीएफ में कुछ पदों को आईपीएस के प्रतिनियुक्ति द्वारा द्वारा भरे जाने के आशय से और आरपीएफ को organised group A central services घोषित कर देने मात्र से भारतीय पुलिस सेवा के अधिकारियों के अधिकार कम हो जाएंगे और वे प्रतिनियुक्ति पर नहीं आ पाएंगे। यह तर्क देना वाजिब नहीं है। तो दोस्तों ये थी आज की चार बड़ी महत्वपूर्ण खबरें। उम्मीद है वीडियो में दी गई जानकारी ज़रूर आपके लिए यूजफुल रही होगी। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी दोस्तों मित्रों के साथ में शेयर करें। इसी के साथ जय हिंद जय भारत। आपका दिन बहुत ही ज़्यादा शुभ रहे।